दोस्तों नमस्कार, मैं जगन्नाथ गौतम, Desh Rojana यूट्यूब मंच पर आपका स्वागत है। दोस्तों, यूं तो धीरे धीरे समय बीत रहा है, भाजपा तीसरी बार सत्ता में आई है और कांग्रेस को हार का मुंह देखना पड़ा है। और समय बीतने के साथ साथ कई चीज़ें शांत भी हो जाएंगी, लेकिन ये भी तय है कि दो हज़ार उनतीस के चुनाव आने तक इन मुद्दों पर भी चर्चा बराबर जारी रहेगी कि इतने बेहतरीन हालात होते हुए भी आखिर haryana में कांग्रेस हारी तो क्यों हारी और उसके लिए जिम्मेदार कौन है। हालांकि कांग्रेस की हार के कई कारण हम लोग भी और मीडिया के अन्य साथी भी समय-समय पर बताते रहे हैं, लेकिन दोस्तों आमतौर पर माना जाता है कि जो भी सेना का सेनापति होता है, यदि वो जीतता है तो जीत का श्रेय भी उसी को मिलता है और यदि वो हारता है तो हार का श्रेय भी उसी के माथे जाता है या उसी की हार मानी जाती है। उस तरीके से हम माने तो haryana में कांग्रेस की हार एक किसी हद तक या मोटे तौर पर भूपेंद्र सिंह हुड्डा की ही हार मानी जाएगी, क्योंकि haryana में सर्वे सर्वा bhupinder hooda ही थे या उनके बेटा दीपेंद्र हुड्डा थे। और जब ये स्थितियां हैं कि हुड्डा जी के नेतृत्व में कांग्रेस चार चुनाव हार चुकी है। दोस्तों, हम लोकसभा के चुनावों को तो एक तरफ रख देते हैं, लेकिन मैं आपको ये बता देना चाहता हूं कि जो दो हज़ार पाँच में जब हुड्डा जी पहली बार सीएम बने थे तो वो चुनाव उनके नेतृत्व में नहीं बल्कि चौधरी भजनलाल के नेतृत्व में लड़ा गया था, जीता गया था। उनको तो बस ऊपर से हाई कमान ने सीएम थोप दिया था। कई कारणों के चलते वो चौधरी भूप चौधरी भजनलाल से हाई कमान नाराज था। उसके बाद जब दो हज़ार नौ के चुनाव आए तो दोस्तों कई लोग इस बात की चर्चा नहीं करते हैं, लेकिन आपको मालूम है कि दो हज़ार नौ का चुनाव भूपेंद्र सिंह हुड्डा की के नेतृत्व में कांग्रेस हार गई थी। उसे 90 में से 40 सीट मिली थी और जोड़ तोड़ के जोड़ तोड़ करके ही भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने जैसे तैसे कांग्रेस की सरकार बनाई थी। अब हम इस बात को इस तरीके से भी कह सकते हैं कि चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा के नेतृत्व में कांग्रेस ने एक भी चुनाव नहीं जीता। जो पहला चुनाव जब वो चुनाव जीते तो वो चौधरी भजनलाल के नेतृत्व में कांग्रेस ने चुनाव जीता, लेकिन मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा को बनाया। 2009 में कांग्रेस भूपेंद्र सिंह हुड्डा के नेतृत्व में हारी। 2014 में भूपेंद्र सिंह हुड्डा के नेतृत्व में कांग्रेस हारी। 2019 में भूपेंद्र सिंह हुड्डा के नेतृत्व में कांग्रेस हारी। और दोस्तों, अभी फिलहाल 2024 में भी कांग्रेस भूपेंद्र सिंह हुड्डा के नेतृत्व में चुनाव हार गई। हम लोकसभा के चुनावों को हम एक तरफ रख देते हैं, लेकिन दोस्तों भूपेंद्र सिंह हुड्डा के नेतृत्व में कांग्रेस चार चुनाव हार सक, हार चुकी है। तो इसका मतलब क्या समझा जाए? तो क्या ये मान लिया जाए कि चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा की ये एक तरीके से राजनीतिक रूप से आखिरी पारी थी जब वह या उनका बेटा सीएम बन सकते थे? क्या 2029 के जो चुनाव आएंगे उसमें संभवतया ये स्थितियां नहीं रहेंगी और हाई कमान भी शायद भूपेंद्र सिंह हुड्डा, जिनके नेतृत्व में चार बार चुनाव हारा जो हारा जा चुका है, अगला दाव भूपेंद्र सिंह हुड्डा पे नहीं लगाएंगे। इसके अलावा जब अगले चुनाव आएंगे तो भूपेंद्र सिंह हुड्डा ऑलरेडी बयासी तिरासी साल के हो चुके होंगे। तो क्या ये मान लिया जाए कि ये भूपेंद्र सिंह हुड्डा की जो राजनीतिक बुलंदियां थीं ये उसका आखिरी मौका था? अब हम थोड़ी सी चर्चा कुछ और भी कर लेते हैं कि बिना भूपेंद्र सिंह हुड्डा के दीपेंद्र हुड्डा का राजनीतिक कैरियर अपने दम पे शायद उतनी तेजी से आगे ना बढ़ सके। इस पर हम अलग से चर्चा करेंगे दीपेंद्र हुड्डा की राजनीतिक भविष्य के ऊपर, लेकिन इस पर चर्चा हम थोड़ी और करेंगे कि आखिर इतनी हारों के लिए bhupinder hooda को क्यों जिम्मेदार ठहराया जा सकता है। दोस्तों, एक तो ये कि वो समय समय पर अपने विरोधियों को कांग्रेस में ही ठिकाने लगाते रहे या उनको आगे नहीं बढ़ने दिया या उनको आगे बढ़ने की राजनीति में टंगड़ी मारते रहे। जिसने भी अपने दम पर कांग्रेस को आगे बढ़ाने के लिए हिम्मत की, उसी को भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने किनारे लगा दिया। ये बहुत सारे ऐसे नाम हैं जब कोई भी ऐसा व्यक्ति जिसने भूपेंद्र हुड्डा का गुलामी नहीं सही, गुलामी बर्दाश्त नहीं की, तो ऐसे नेताओं को भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने आगे नहीं बढ़ने दिया। सब जानते हैं कि अशोक तंवर जो कांग्रेस हाईकमान के बहुत नज़दीकी थे, उनको भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने किस तरीके से निपटाया और उनको कांग्रेस छोड़ने पर मजबूर कर दिया। इसी तरीके से अरविंद शर्मा भी बहुत प्रभावशाली नेता रहे हैं, धाकड़ नेता रहे हैं। उन्होंने जीते भी हाजिर की, मतलब जीतें भी हासिल की हैं, वो भी कांग्रेस में आए। लेकिन कहा जाता है कि भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने उनको भी ठिकाने लगा दिया और उनको भी कांग्रेस छोड़ के जाना पड़ा। किरण चौधरी तो सीधे आरोप लगाती रही हैं कि भूपेंद्र सिंह हुड्डा और उनके बेटा कांग्रेस को मैं किसी को आगे बढ़ने नहीं देते, कांग्रेस haryana congress को अपनी बपौती समझते हैं और जो भी उनके सामने कांग्रेस नेता अपने दम पर आगे बढ़ना चाहता है उसको खुड्डे लाइन लगा देते हैं या ऐसे हालात पैदा कर देते हैं कि वो कांग्रेस छोड़कर चला जाए। ऐसा आरोप किरण चौधरी का रहा है। चाहे राव राव इंद्रजीत सिंह भी हैं, उनको भी भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने कांग्रेस में खुलकर काम नहीं करने दिया। अंततः वो भी पार्टी छोड़कर भाजपा में चले गए। विनोद शर्मा रहे हों, धर्मीन धर्मवीर सिंह चौधरी धर्मी धर्मवीर सिंह रहे हों, कुलदीप बिश्नोई रहे हों, संजय छोकर रहे हों, इस तरीके के और भी दर्जनों नेता हैं जो अपने अपने क्षेत्र में बहुत प्रभावशाली थे और कांग्रेस के लिए बहुत मुफीद थे। यदि ये सब नेता कांग्रेस को छोड़कर नहीं जाते तो haryana में भाजपा की सरकार किसी भी कीमत पर तीसरी बार नहीं बनती। इसके अलावा दोस्तों, ये भी मानकर चला जाता है या आरोप है कि दोनों बाप बेटे में बहुत अहंकार रहा और कांग्रेस को वो अपनी बपौती समझते रहे। haryana में कांग्रेस का मतलब भूपेंद्र सिंह हुड्डा या दीपेंद्र हुड्डा। और यहाँ तक भी कहा जाता है कि जिससे लोग नाराज रहे कि मैं मतलब जाट पहले हूँ और सीएम बनना मेरा सेकेंडरी मामला है, मैं जाट पहले हूँ, सीएम बनना मेरा सेकेंडरी मामला है, दूसरे नंबर की बात है। तो इस मुद्दे ने भी गैर जाटों को किसी हद तक कांग्रेस से दूर करने का काम किया और न चाहते हुए भी भाजपा ने इसी मुद्दे को अंदर खाने अंदर खाने खूब चलाया और पिछले दो चुनावों जैसी स्थिति या तीन चुनावों जैसी स्थिति कर दी कि जाट वर्सेस नॉन जाट, यानी भूपेंद्र सिंह हुड्डा के जाटवाद ने और पा, मतलब पार्टी पे कब्जा करने के मुद्दे ने, और मैं जाट पहले हूं, सीएम की बात बाद में है या बाकी कुछ और हूं, तो गैर जाटों ने इस बार भी शायद जाट वर्सेस नॉन जाट का जो मुद्दा था, अंदर अंदर आरएसएस और भाजपा ने पिछहत्तर छिहत्तर परसेंट गैर जाटों में ये मुद्दा उनके दिमागों में बिठा दिया कि जब तक भूपेंद्र सिंह हुड्डा हैं, जब तक गैर जाटों के लिए haryana की राजनीति में कोई भी जगह नहीं है। तो दोस्तों, इस तरीके के मुद्दे हैं, चाहे जिस तरीके से भाजपा ने खूब फेरबदल की और जिताऊ उम्मीदवारों को, ज़्यादातर जिताऊ उम्मीदवारों को चुनावों में टिकट दिया, जबकि भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने जीतने वाले उम्मीदवारों को कम, बल्कि भाई भतीजा के आधार पर, बल्कि या अपने करीबियों को या अपने चमचों को टिकट देने का ज़्यादा काम किया और जो दूसरे नेता थे उनके हकों को मारा। बहत्तर सीटों पर चाहे अनचाहे घेराबंदी करके, या ये भी मान लीजिए कि कांग्रेस आला कमान की भी घेराबंदी करके, जिस तरीके से भी आप समझें, उन हाईकमान को भी मजबूर कर दिया कि यदि मेरे चहेतों को टिकट नहीं दिए तो कांग्रेस haryana में सत्ता में नहीं लौटेगी। और उन्होंने आला कमान को विश्वास दिलाया कि जिनको मैं कह रहा हूं उनको टिकट दीजिए तो कांग्रेस सत्ता में लौट आएगी। और दोस्तों, आला कमान भी मजबूर था, यानी भूपेंद्र हुड्डा को का नेतृत्व स्वीकार करना आला कमान के लिए मजबूरी भी बन गया था और जरूरी भी बन गया था, चूंकि भूपेंद्र हुड्डा ने अपने आप को इस तरीके से मीडिया के द्वारा, अपने हालातों के द्वारा, जनसभाओं के द्वारा और आला कमान को साम दाम दंड भेद या कई तरीकों से मजबूर किया कि वो भूपेंद्र हुड्डा की बात माने और वो नब्बे में से बहत्तर टिकट ले उड़े और ऐसे गैर जिताऊ लोगों को टिकट दिया जो जीतने की स्थिति में नहीं थे। और लोग तो आरोप ये भी लगाते हैं कि टिकट बांटे गए, हुड्डा गुट द्वारा टिकट बांटे गए और ऐसे लोगों को दे दिए गए जो चुनाव नहीं जीत सकते थे, जबकि भाजपा ने जीतने वाले उम्मीदवारों को टिकट दिए। दोस्तों, कम से कम करीब पंद्रह टिकट हल्के लोगों को दिए जो किसी भी कीमत पर जीतने की स्थिति में नहीं थे। बहरहाल जो भी हो, ये आरोप तो लगते हैं, लेकिन अब कांग्रेस का क्या होगा? अभी भी भूपेंद्र सिंह हुड्डा का haryana congress में इतना दबदबा है, कहा जा रहा है कि आला कमान किसी और को नेता विपक्ष बनाना चाहता है, लेकिन भूपेंद्र सिंह हुड्डा का दबाव ये है कि सत्र चल भी रहा है, लेकिन अभी तक घोषणाएं, घोषणा नहीं हुई है कि नेता प्रतिपक्ष विधानसभा में कांग्रेस का कौन होगा। और वो तो बात पुरानी हो गई है कि कांग्रेस के संगठनात्मक चुनाव नहीं हुए, उसके लिए भी हुड्डा गुट को ही दोषी माना जाता है, क्योंकि हुड्डा गुट ही अपने आदमियों को सारे पदाधिकारी पूरे haryana में बनाने का दबाव बना रहे थे और नेताओं को मौका नहीं देना चाहते थे। इसी के चलते, इसी के चलते संगठनात्मक चुनाव नहीं हुए। और अब जो आवाज़ कांग्रेस के अंदर से निकल कर आ रही है उसमें तो यही कहा जा रहा है कि कांग्रेस की हारने का ठीकरा जो भूपेंद्र सिंह हुड्डा के सिर पर फोड़ा जा रहा है वो जायज है। प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष चौधरी उदय भान की भी जिम्मेदारी, उनके नेतृत्व में भी प्रदेश कांग्रेस हारी और वो खुद भी चुनाव हार गए। और दीपक बावरिया जी भी जो प्रदेश कांग्रेस के प्रभारी थे, उन ती, इन तीनों को यदि मतलब अपन नैतिक आधार पर अपने अपने पदों से इस्तीफा दे देना चाहिए। यानी इनके नेतृत्व में जब कांग्रेस हारी है तो नेतृत्व दूसरों को सौंपा जाए। और वैसे भी जैसे कि मैं पहले कह चुका हूं कि bhupinder hooda जी सतहत्तर अठहत्तर साल के हो चुके हैं, आने, आने वाले पाँच सालों में बयासी तिरासी साल के हो जाएंगे, तो वैसे भी नेतृत्व बदलने का समय आ गया है। नए लोगों को कांग्रेस का नेतृत्व दिया जाना चाहिए। यदि ऐसा नहीं किया गया तो जानकार मान रहे हैं कि कांग्रेस चार बार bhupinder hooda के नेतृत्व में चुनाव हार चुकी है। यदि भविष्य में भी कांग्रेस हाई कमान ने अपनी नीतियां नहीं बदली और भूपेंद्र सिंह हुड्डा पर ही haryana में निर्भर रहे तो पांचवीं बार भी कांग्रेस को haryana में हार का मुंह देखना पड़ेगा। कांग्रेस, कांग्रेस हाईकमान ने यदि कड़वा घूंट लेकर इन जिम्मेदार पदाधिकारियों को किनारे नहीं किया और नए लोगों को नए सिरे से नेतृत्व नहीं सौंपा तो कांग्रेस कभी भी haryana में उभर नहीं पाएगी। तो दोस्तों, ये था मेरा मुद्दा मुद्दा कि कांग्रेस की हार के लिए हुड्डा नेतृत्व कितना जिम्मेदार है। वो चार विधानसभा चुनाव हार चुके हैं, उनके उनके नेतृत्व में कांग्रेस हार चुकी है, तो आखिर उनको कितनी बार और मौका मौका दिया जाना चाहिए, इस बारे में आप जो भी सोचते हैं वो कमेंट्स करके हमें बता सकते हैं। क्या नया नेतृत्व आना चाहिए या नहीं, या एक ही आदमी पर या एक ही परिवार पर haryana में कांग्रेस का कब्जा जायज़ है। तो दोस्तों, देखते रहिए Desh Rojana. मिलते हैं कल फिर नए मुद्दे पर नए एपिसोड में।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।